हेलो फ्रेंट्स, फिल्कम बेंग टू माई चैनल, मैं संध्या और आप देख रहे हो संध्या सी लाई डिजाइन फ्रेंट्स कले की वीडियो में मैंने आप लोगों को स्लीप्स की डिजाइन की कटिंग और स्टिचिंग दोनों एक साथ में बताया था अब हम लोग आज सीखते हैं कि हमें किस तरीके से फॉल लगानी होती है साड़ी में क्योंकि जब मैं लाइब आई थी तो आप लोगों ने फॉल लगाने के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किया था और वैसे भी लोग कमेंट्स करते रहते हैं फॉल लगाने के लिए तो चलो आज की वीडियो में हम लोग fel को कैसे लगाते हैं प्रॉपर एग एक चीज करके देखेंगे तो पहले में वीडियो में आज की वीडियो में आपको मसीन से आधी फॉल लगाना बताऊंगी और आधी हाथ से और अगर आपको खिवल पूरा मतलब मसीन से नहीं लगानी है टोटल आपको हाथ से ही लगानी है पूरी फॉल तो आप कमेंट्स कर देना मैं उसका भी वीडियो बना दूंगी ठीक है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आते हैं मेरे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिये और चैनल पर हमारी नयव हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चलो आज का वीडियो हम लोग सुरू करते हैं तो देखो फ्रेंड्स यहां पर जो भी साड़ी में हमको फॉल लगानी है वह सा इसे पकड़ने के बाद नीचे की साइट फॉल लगाएंगे उल्टे साइड में और यहां पर फॉल में आपको प्रेस कर के लिए प्रेस कर लिया हुआ है आप चलो यहांपर हम लगाएंगे कैसे तो एक साइड हम मशीन से लगाएंगे तो इसके लिए हमको उपर से ऐसे इंची टेप रखना है यहाँ पर हम 10 इंच छोड़ देंगे उल्टे साइड में रखना है पुनी साड़ी पे ठीक है और पल्लू साइड नहीं इधर साइड से मतलब जो किनारा साइड होता है साइड को 10 इंच छोड़ देंगे और बस यहाँ पर ऐसे लगाएंगे तो अंदर की साइड को हाफ इंच लगबग आपको फॉल को दबा के रखना है मतलब कटा हुआ कपड़ा ना दिखे ठीक है और उल्टे साइड में हमने इसको रखा है यह हमारा सीधा साइड है अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे सिर्फ नीचे नीचे की साइड में और यह सिलाई हम बड़ी वख्या से लगाएंगे ठीक है छोटी वख्या से नहीं लगाएंगे पूरे फुल बड़ी वख्या से यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे तो पूरे में हम नीचे की साइड में शिलाई लगा लिया इधर भी हमने अंदर के शेट को फोल्ड करके यहां पर अस्तर फॉल रखा हुआ है तो इस तरीके से यह हमने पूरे में नीचे में शिलाई लगा लिया है देख सकते हो अब हमने इसको पूरा ओपिन करके इस तरीके से फैला के रख दिया है रखने क यहां पर हम क्या करेंगे इसे पिन से सिक्यूर कर लेंगे इस तरीके से अगर आप फॉल लगाओगे न तो कभी भी आपके फॉल में जोल नहीं आएगा बस एक बार में ही आपके साड़ी में फॉल लगके कंप्लीट हो जाएगा तो इस तरीके से आपको कहीं कहीं पर प्लेन कुछ भी डबती वगयरा कॉपी वगयरा जो भी आपके पास है थोड़ा मोटा में ले लेना है लेने के बाद यहां पर मैंने लिया हुआ है मेकप किट और इसको मैंने नीचे रख दिया है अब यहां पर हम धागा लेंगे तो तुर्पाई वाली शूई लेनी है बिल सिलाई लगानी होती है जैसे हम अपने ब्लाउज में बांकी चीजों में तुर्पाई करते है जैसे कि मैंने तुर्पाई करना तो बिल्कुल डीटेल में आपको बताया ही है उसी तरीके से यहां पर हम तुर्पाई करेंगे और पूरे में ही इसी तरीके से तुर्पाई कर लगा लेते हैं तुर्फाई की कर लेते हैं यहाँ पर चलो हम यहां पर पूरे में तुर्फाई कर लिए हैं इस तरीके से तो देख सकते हैं हम आपको यहाँ पर पूरी साड़ी दिखा कहीं पर भी कोई जोल नहीं आया हुआ है हमारे साड़ी और फाल में तो कितनी फ्रीसिंग के साथ में हमारी फाल लगके रेडी है तो Friends ये रही हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बिल्कुल डीटेल से फाल लगाना बताया हुआ है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कर देना चैनल पे नए हो तो सस्क्राइब कर देना और जो भी चीज सीखना है तो कमेंट्स कर देना चलो मिलते हैं नए वीडियो में जैस्त्री कृष्णा रादे रादे